नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम जानेंगे कि covid19 कोरोना के चलते हम कैसे किसी murder केस में पैरोल लें और कैसे किसी murder केस के ट्रायल के चलते हम 45 डेज़ के लिए interim bail लें। तो हम जानते हैं कि जैसे कि अभी supreme court की जजमेंट आई थी, उसके बाद 7 इयर्स इम्प्रिजनमेंट के जितने भी केस थे उन सबको interim bail ग्रांट कर दी गई है। सबको पर्सनल बेल बॉन्ड से, अ, सबको पर्सनल बेल बॉन्ड लेकर के जेल से छोड़ दिया गया है। लेकिन इसके बाद Delhi High Court की भी एक अभी जजमेंट आई है, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो Delhi High Court में एक पीआईएल फाइल होती है जिसका टाइटल होता है Sobha Gupta and others versus Union of India and others. उसमें Justice Hema Kohali और जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद जी एक जजमेंट पास करते हैं 23 मार्च 2020। ये अभी जो 23 मार्च का इसको रेट नंबर होता है 2945/2020। इसमें ये जजमेंट पास की जाती है कि अगर कोई भी सजायाफ्ता मुजरिम 302 murder केस के अंदर है तो उसको 8 weak के लिए पैरोल ग्रांट कर दी जाए। और इसके अलावा अगर आपके खिलाफ ट्रायल चल रहा है, अब अंडर ट्रायल है, तो आपको 45 डेज़ के लिए भी interim bail ग्रांट कर दी जाए, बशर्ते कि आप के आप 2 साल तक जेल में रहे हो और आपके खिलाफ कोई और केस ना हो। और इसके लिए एक Delhi High Court Power Committee भी अपॉइंट की जाती है कि आप इसमें अपनी रिपोर्ट दीजिए कि इसमें क्या और सुधार किया जा सकता है और क्या और भी हम फैसिलिटी ग्रांट कर सकते हैं। तो इसके लिए Delhi High Court Power Committee बैठती है 7 अप्रैल को और 18 मई को वे अपनी रिपोर्ट फाइल करते हैं। रिपोर्ट के अंदर ये रूल रेगुलेशन सेक्शन हो जाते हैं। जजमेंट में एक कमी थी कि इसमें जो एप्लीकेशन है वो सिर्फ लीगल एड के एडवोकेट लगा सकते हैं, लेकिन बाद में वो उन्होंने रिपोर्ट ने रिमूव कर दी और वो सभी के लिए हो गया। तो ये रिपोर्ट आने के बाद अब आप दिल्ली में जो भी कोई पैरोल पर, मतलब सजायाफ्ता मुजरिम है 302 murder केस में, वो पैरोल पर बाहर आ सकता है 8 weak के लिए, बशर्ते उसके ऊपर कोई और केस नहीं हो। ऐसे ही अगर आप murder केस आपके खिलाफ चल रहा है और अंडर ट्रायल है और आपके खिलाफ कोई और केस नहीं है और आपको 2 साल हो चुके हैं जेल के अंदर, तो आप तब भी जेल से 45 डेज़ के लिए interim bail पर बाहर आ सकते हैं। अब जानते हैं इसका प्रोसीजर क्या है। इसके लिए आप सिंपल एक एप्लीकेशन लगाते हैं सेशन कोर्ट में। उसमें आप अपने ज-, अपने जो क्लाइंट हैं उनकी आप डिटेल देते हैं, डिटेल में लिखते हैं ये मेरा क्लाइंट है, इसको 2 साल अंदर हो चुके हैं और इसके ख़िलाफ़ कोई और केस नहीं है और इसका जो बिहेवियर है वो भी अच्छा रहा जेल में, तो इसको 45 डेज़ के लिए interim bail ग्रांट कर दी जाए। section 439 crpc में एप्लीकेशन लगती है। इसमें हम 4 कॉपी देते हैं। फर्स्ट कॉपी जज साहब के पास रहती है, सेकंड पीपी पब्लिक जो सरकारी वकील पब्लिक प्रोसिक्यूटर होते हैं उनके पास रहती है, थर्ड जो है वो आईओ साहब के पास आती है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, उनको रिपोर्ट देनी होती है कि हाँ भाई मैंने इस केस को इन्वेस्टिगेट किया था और उसके खिलाफ कोई भी और सेकंड केस नहीं है सिवाय इस केस के। अगर ऐसा कुछ है तो वे रिपोर्ट फाइल करते हैं। फोर्थ जाती है जेल प्रशासन को। जेल प्रशासन इसके अंदर अपनी रिपोर्ट देता है कि मेरे जो रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग इसके के ख़िलाफ़ सिर्फ एक ही केस है जिसमें ये अंदर है और साथ में इसका बिहेवियर भी अच्छा रहा है। लेकिन अगर बिहेवियर अच्छा नहीं है और आपके खिलाफ कोई और केस मिल जाए तो आपको ये फिर रिलीफ नहीं मिलती है। लेकिन अगर वहाँ से भी क्लियर आ जाता है ये रिपोर्ट, तब आपको जज साहब 45 डेज़ के लिए interim bail ग्रांट कर देते हैं। तब जेल आपको सेम डे वो रिपोर्ट वहाँ पर जेल प्रशासन में चली जाती है। जेल प्रशासन वहाँ पर 20,000 का पर्सनल बेल बॉन्ड ले करके, मतलब हमको श्योरिटी नहीं देनी होती उसके अंदर, जो अंदर जेल में होता है क्लाइंट हमारा, वो खुद ही जेल के अंदर ही ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हज़ार रुपये का पर्सनल बेल बॉन्ड साइन करता है और बाहर आ जाता है। ऐसे कल को अगर हमको जैसे कोरोना भी चल रहा है, आगे और भी अगर चलता है तो हम अब एक और एप्लीकेशन लगा करके इसको एक्सटेंड भी करा सकते हैं। लेकिन जाने वाली बात यह है कि ये फ़िलहाल फैसिलिटी सिर्फ दिल्ली में ही है, दिल्ली के अलावा बाकी और किसी स्टेट में नहीं दी गई है। लेकिन अगर आप अदर स्टेट के भी हैं तो भी आप डायरेक्ट हाई कोर्ट में एप्लीकेशन लगा करके और इस जजमेंट का रेफरेंस दे करके आप ये रिलीफ ले सकते हैं। इसमें आपको भी 45 डेज़ के लिए interim bail मिल जाएगी और साथ में अगर आप मतलब आपको सज़ा मिली हुई, सज़ा याफ्ता मुजरिम है, तो आप पैरोल पर भी बाहर आ सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप एडवोकेट हैं तो शायद आप एप्लीकेशन लगाकर काम करेंगे ऊपर और अपने क्लाइंट को रिलीफ दिलाएंगे। अगर आप क्लाइंट हैं तो अपने एडवोकेट को बोलिए कि वो ये एप्लीकेशन लगाए। बल्कि मैं तो चाहता हूँ कि आप अदर, अगर अदर स्टेट में हैं तो आप वहाँ पर पीआईएल फाइल करें और इस जजमेंट का रेफरेंस दें और वहाँ पर भी ये फैसिलिटी ग्रांट कराएं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि सब लोग गलत हो। murder केस में कोई है तो वो गलत ही हो, आदमी मजबूरी में भी murder कर सकता है, या फिर इसके अलावा हालात भी ऐसे हो सकते हैं कि उससे गलती हो जाए, या फिर कुछ और भी वजह हो सकती है। तो सबको गलत नहीं मानना चाहिए, जीने का अधिकार तो सभी को है। तो मिलते हैं ऐसे ही एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।